थेरेपी एक मिरेकल है जिसके लिए हर किसी को इस चीज़ के लिए साथ आना चाहिए। जो मैं दीपक जैन jagdalpur से, मुझे न्यूरोथेरेपी के बारे में कुछ मालूम नहीं था। किसी के माध्यम से मुझे पता चला कि मेरी समस्याओं का निदान हो सकता है। मेरी जो प्रॉब्लम थी वो था बैक पेन था, साथ में मुझे पेट की भी समस्या थी। साथ में यहाँ जब मैं आया थेरेपी लेने के लिए तब मुझे ये पता चला कि मुझे जो थायराइड है वो उसका भी निदान हो सकता है। जब मैंने थेरेपी लेना शुरू की तो कुछ स्टार्टिंग में मुझे समस्या हुई एक दिन की, उसके बाद सब सारी समस्याएं समाप्त होते चली गई। मैंने 20 दिन बाद अपना कंटिन्यूस थेरेपी ली, जिसके माध्यम से मुझे बैक पेन तो बिल्कुल ही नहीं रहा और साथ में जो पेट की जो समस्या थी वो तो 8-10 दिन के अंदर ही ठीक हो गया। अभी एक महीने के बाद जब मैंने थायराइड का टेस्ट कराया तो इस थायराइड टेस्ट में भी मुझे पता चला कि मेरा थायराइड नील आ रहा है। जब मुझे 17 साल से थायराइड की समस्या थी, तब मुझे थायराइड की जो समस्या में T3, T4, TSH का जो टेस्ट होता है उस टेस्ट के अंतर्गत मेरा TSH हमेशा बढ़ा हुआ रहता था, जो कि 9.16 या 7 कुछ ऐसा आता था। लेकिन वर्तमान में जब मैंने थेरेपी लेने के बाद जब मैंने इस चीज़ का टेस्ट दोबारा कराया है एक महीने के बाद, तब मुझे पता चला कि मेरा थायराइड TSH जो हमेशा बढ़ा हुआ रहता था वो 4.16 में आ गया था, जो कि नॉर्मल कंडीशन है। एक महीने बाद मैंने फिर से जो मैं दवाई खाता था वो सारी दवाइयाँ मैंने बंद कर रखी थी और उसके बाद फिर मुझे लगता था कि शायद वो थेरेपी लेने से कुछ थोड़ा होता है, कुछ समय बाद शायद फिर से आ जाएगा। तो एक महीने बाद मैंने फिर से टेस्ट कराया और उस टेस्ट के अंतर्गत मैंने देखा कि मेरा थायराइड और भी कम हुआ है, जो कि 3.16 हुआ है। मुझे इस न्यूरोथेरेपी में पहले बिल्कुल भी विश्वास नहीं था, लेकिन अब कंटिन्यूस जब मैं उस चीज़ को देख रहा हूँ कि ये थेरेपी एक मिरेकल है जिसके लिए हर किसी को इस चीज़ के लिए साथ आना चाहिए, जो कि नई थेरेपी है और लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है। लेकिन अगर आप लोग इस चीज़ के लिए आएंगे तो समस्याओं का निदान हो सकता है। देखिए, मुझे बैक पेन से भी निदान मिला, मुझे पेट की जो समस्याएं थी उससे भी निदान मिला। थायराइड जो लोग बोलते हैं कि ये समस्या कभी समाप्त नहीं हो सकती, उसके बावजूद भी मुझे ये कम्प्लीटली क्योर्ड हूँ मैं। अभी वर्तमान में मुझे कोई समस्या नहीं है। फिर भी थेरेपी के लेने के बाद मुझसे कहा गया था कि महीने 2 महीने में कभी 1-2 दिन के लिए अगर आपको कोई समस्या लगती है या आप उसको नॉर्मल अपना ठीक रखना चाहते हैं तो महीने में एक आध दो बार कराइए। तो उसके लिए मैं वर्तमान में आया हुआ हूँ और मुझे काफ़ी समस्या से निदान पाया हूँ।
आपने 3 महीना पहले थेरेपी लिया था, है ना?
हाँ बिल्कुल।
तो पिछले आपने 3 महीना में कुछ भी मेडिसिन नहीं ली है अभी तक?
नहीं, एक बार भी मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली, अभी एकदम ठीक हूँ।
अभी ठीक है। तो न्यूरोथेरेपी के बारे में आप लोगों को क्या सजेशन देना चाहेंगे जो थायराइड से परेशान है या जो और चीज़ जो चीज़ें?
देखिए, हम अगर एलोपैथी में जाते हैं तो हमें मेडिसिन लेनी होती है और मेडिसिन के भरोसे में ही रहना होता है। यहाँ मुझे ना तो मेडिसिन खानी पड़ी और ना ही किसी प्रकार का और कुछ चीज़। सिर्फ थेरेपी लेने के लिए मुझे सिर्फ 40 मिनट देना पड़ता था और इसलिए मुझे कोई साइड इफेक्ट नज़र ही नहीं आया। मुझे साइड इफेक्ट एलोपैथी में नज़र आता था, जिससे दवाई खाने से कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट मुझे दिखाई देता था, लेकिन इस थेरेपी में मुझे ना तो दवाई लेनी पड़ी और ना ही कुछ और। इसलिए मुझे लगता है कि न्यूरोथेरेपी जो एक थेरेपी जो मुझे पता चली वो सबको पता चलना चाहिए और इस चीज़ के लिए आप लोग आगे आएँ और ये थेरेपी एकदम बेस्ट है जिसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है।